अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे आप लोगों के चैप्टर नंबर थर्टीन का, जो कि एक ख़त है, ठीक है, लेटर है। और ये जो लेटर है Sayyedshahkaramathusainkaramathamdani के नाम है, ठीक है, यानी कि ये जो लेटर ख़त लिखा गया है वो सैयद शाह करामत हुसैन को लिखा गया है। और लिखने वाले कौन है लेटर, यानी कि इस चैप्टर के राइटर कौन है, तो असदुल्लाह खां गालिब के मुसन्निफ़ है। mirzagalib जो है ये ख़त लिख रहे हैं, लेटर लिख रहे हैं सैयद शाह करामत हुसैन को, ठीक है। हालांकि इस चैप्टर को मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है उर्दू दरख़शा टेन के नाम से प्लेलिस्ट सेव, आप लोग जाएंगे, चैप्टर नंबर थर्टीन मेरे द्वारा ही पढ़ाया गया, इस चैप्टर को आप लोग वहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो में सिर्फ क्वेश्चन आंसर होगा, जितना भी क्वेश्चन इस चैप्टर से रिलेटेड आप लोगों के दरख़शा के बुक में दिया गया है उन सभी क्वेश्चन आंसर को हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो चलिए ध्यान से देखिएगा और एक एक क्वेश्चन को माइंड में फिट करते चलिएगा और समझते चलिएगा। चलिए हाँ, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप लोगों का सवाल स्टार्ट होता है मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। तो जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि गालिब की सन पैदाइश क्या है, यानी कि गालिब किस सन में पैदा हुए, किस साल पैदा हुए हैं, ठीक है। तो देखिए जवाब लिखा है सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में गालिब की सन पैदाइश है, ठीक है, यानी कि जो mirzagalib है वो सत्रह सौ संतानवे में पैदा हुए हैं, ठीक है। दूसरा सवाल है mirzagalib कहाँ पैदा हुए, तो mirzagalib, अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि mirzagalib जो है वो किस जगह पर पैदा हुए, ठीक है। तो mirzagalib वो आगरा में पैदा हुए थे, ठीक है। तीसरा सवाल, गालिब के खतूत के किसी एक मजमुए का नाम लिखिए। यहाँ पर mirzagalib का कोई, mirzagalib के ख़त का एक किताब का नाम लिखना है, ठीक है, उनके खतूत का मजमुआ यानी कि किताब का नाम लिखना है, ठीक है। तो जवाब देखिए, KhatooteGalib के एक मजमुआ का नाम उर्दू मुअल्ला है, ठीक है। चार नंबर सवाल है, गालिब ने कितने खतूत लिखे, ठीक है। तो गालिब ने तकरीबन नौ सौ खतूत लिखे हैं, याद रखिएगा टोटल नाइन हंड्रेड खतूत mirzagalib ने लिखे हैं। चलिए अब यहाँ से आप लोगों का स्टार्ट होता है मुख्तसर सवालात, ठीक है, एक मिनट, हाँ, मुख्तसर सवालात यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न जिसमें आप लोगों को चार पाँच सेंटेंस में आंसर लिखना होता है। तो जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि maktubnegari के फ़न से अपनी वाकफ़ियत का इजहार कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि letterwriting जो होता है, letterwriting के आर्ट से अपने अपना अपना विचार प्रकट करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना वाकफ़ियत का इजहार करना है, ठीक है, कि आखिर letterwriting किसे कहते हैं और ये जो letterwriting यानी कि maktubnegari की कला है ये आपके हिसाब से कैसी कला है और किसे कहते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ से जवाब स्टार्ट है कि खतूत नवीसी के फ़न को maktubnegari कहते हैं, यानी कि ख़त लिखने के आर्ट को, कला को क्या कहते हैं, maktubnegari कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग को क्लियर हो गया maktubnegari किसे कहते हैं, letterwriting को ही maktubnegari कहते हैं, लेटर लिखने की कला को, ख़त लिखने की कला को, ठीक है। यह उर्दू नसर की एक अहम किस्म है और, और उसमें खतूत निगारी की रिवायत बहुत पुरानी है। यह दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों की खैरियत दरियाफ़्त करने का आसान ज़रिया है। खतूत के ज़रिए एक दूसरे से तबादला ख़यालात भी होता रहता है, ठीक है। ये जो ख़त है ये अपने दोस्त अहबाब या फिर रिश्तेदार की खैरियत दरियाफ़्त, खैरियत पूछने के लिए एक आसान ज़रिया है ख़त, ठीक है। और पहले के ज़माने में तो ख़त ही चलता था, लेटर ही लोग लिखते लिखा करते थे।
ठीक है, अपने मकसद के लिहाज से मकतूबात बिल्कुल ज़ाती नौईत के होते हैं, क्योंकि लिखने वाला ख़तूत में अक्सर अपनी दिली जज्बात का इज़हार करता है और उन जज्बात को तहरीर के मेयार से सॉरी तहरीर के मेयार से दूसरे तक पहुंचाने की कोशिश करता है। एक मकतूब निगार अपने ख़तूत में ज़ाती अहवाल व कवायफ़ के ज़मन में अपने अहद के मुआशरती हालात और ज़ाती एहसासात को भी पेश करता है। ठीक है, जो ऐसे लिखता है जो इंसान, वो जो ऐसे होता है वो एकदम ज़ाती होता है, पर्सनल होता है, पर्सनल मतलब होता है जिसमें वो अपने अपने बारे में लिखता है। ठीक है, वो दिली जज्बात का इजहार करता है, जिसके पास भी वो ख़त लिखता है उसको अपने बारे में अपनी पर्सनल बातें बताता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। चलिए दूसरा सवाल है कि गालिब ने अपने ख़तूत में किन बातों का इजहार किया है। इस जो आप लोगों का चैप्टर में गालिब का ख़त जो आप लोग को पढ़ना है, इस चैप्टर में जो गालिब ख़त लिखे हैं इसमें किन बातों का इजहार किए हैं, ठीक है, किस बातों को बताए हैं। तो जवाब देखिए यहाँ से स्टार्ट है। गालिब ने अपने अक्सर व बेशतर मकतूबात को ख़ुसूसी तौर पर अपने अज़ीज़ों और दोस्तों से मोहब्बत का इजहार किया है। ठीक है, अज़ीज़ों और दोस्तों से, अज़ीज़ों और दोस्तों से किसका इजहार किया है, मोहब्बत का इजहार किया है। ख़ुसूसन निसाब में शामिल मकतूब जो सैयद करामत अली हमदानी के नाम है, इस ख़त में गालिब ने अपनी दोस्ती और मोहब्बत को कुछ इस तरह वाज़ेह किया है कि इस तरह वाज़ेह किया है कि मैं कमज़ोर हूँ, मैं बीमार हूँ, मेरा हाल क्या पूछते हो। ठीक है, मेरा हाल क्या पूछते हो, बस ज़िंदगी की हद तक बाकी है, खुदा के नाम पर यस सिर्फ बदनाम बदनाम का सॉरी यहाँ पर बादाम का शीरा खाता हूँ और गोश्त का पानी पीता हूँ, और ऐसी हालत में कलाम की इस्लाह ज़रा मुश्किल है, जिस कदर काम हो जाता है वही गनीमत है और खुदा का शुक्र है कि वह उसे किसी तरह इस्लाह कर डालते हैं। ठीक है, तो इस जो आप लोगों का ये ख़त है इसमें mirzagalib जो है वो अपने दोस्त को ये ख़त लिख रहे हैं और इसमें यही बताने की कोशिश किए हैं कि मैं क्या हूँ, बीमार हूँ, मेरा तुम क्या हाल पूछते हो। ठीक है, मेरी जो ज़िंदगी है वो बदतर है, मैं बस क्या करता हूँ, सुबह सुबह बादाम का शीरा खाता हूँ, ठीक है, और गोश्त का पानी पीता हूँ, ठीक है, और यही सब ज़िंदगी में मेरी ज़िंदगी बदतर बनकर रह गई है। ये सारी चीज़ें जो mirzagalib है अपने दोस्त को ये ख़त लिख रहे हैं उसमें ये सारी चीज़ें बता रहे हैं। ठीक है, हालांकि इस चैप्टर को मैं ऑलरेडी पढ़ाई हूँ तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर मैं बता चुकी हूँ। ठीक है, तो आप लोग वो देख लिए हैं तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में भी आई आती होगी आप लोगों को। ठीक है, तीसरा सवाल है कि गालिब ने अपने ख़त में दोस्ती और मोहब्बत का इजहार किन लफ्ज़ों में किया है। ठीक है, गालिब जो है अपने ख़त में दोस्ती और मोहब्बत का इजहार किन लफ्ज़ों में किया है, किन शब्दों में किया है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को बतानी है। तो देखिए यहाँ से जवाब स्टार्ट है कि गालिब ने अपने मकतूबात में मकतूब अलैह से अपनी दोस्ती और मोहब्बत का इजहार बहुत ही सादा, सहल और रवां अल्फाज में किया है। ठीक है, गालिब जो है अपने इस ख़त में जिसको ये ख़त लिख रहे हैं वो अपनी दोस्ती और मोहब्बत का इजहार बहुत ही सादा, सहल और रवां अल्फाज में की है, बहुत ही सिंपल सा लैंग्वेज में, सिंपल से लफ्ज़ों में यूज़ किए हैं, सिंपल सा लफ्ज़ यूज़ किए हैं। ठीक है, चुनांचे वो ख़त में अपने मुखातिब से कहते हैं, मैं ला, मैं लागर हूँ, मरीज़ हूँ, तुम लोग मेरी खैरियत क्यों पूछते हो, ज़िंदगी बस ज़िंदगी की हद तक ही बाकी है। ठीक है, और गालिब अपने ख़तूत में यह भी कहते हैं कि कलाम में इस्लाह करने के मुआवज़ा में उनका भेजा हुआ सौ रुपये वसूल तो हो गया, मगर दोस्ती में इसकी ज़रूरत ही क्या थी। साथ ही उन्होंने अपने मकतूब अलैह सैयद करामत अली हमदानी को लोगों की बुरी निगाहों से दूर रहने की दुआ भी फरमाई। ठीक है, ये सारी चीज़ें mirzagalib ने अपने दोस्त को जो ख़त लिखा ये सारी चीज़ें बताई।
और उनके जो दोस्त हैं सैयद, क्या नाम है यहाँ पर, सैयद करामत अली हमदानी, इन्होंने सौ रुपया भेजा भी था, ठीक है, जो ख़त को दुरुस्त करवाने के लिए भेजे थे। कोई चीज़ जो है सैयद करामत हुसैन, सैयद करामत हमदानी ये mirzagalib के पास कुछ चीज़ को दुरुस्त करवाने के लिए भेजे थे और उसके साथ साथ सौ रुपये भेजे थे। तो गालिब उस ख़त में चर्चा किए हैं कि तुम जो सौ रुपया भेजे थे उसकी क्या ज़रूरत है, दोस्ती में तो पैसों की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। और ये सारी चीज़ें बताए हैं। और उसके बाद से mirzagalib जो है अपने दोस्त को दुआ भी दिए हैं कि खुदा तुम्हें बुरी नज़रों से बचाए, ठीक है। चलिए चार नंबर सवाल है, गालिब का तारुफ़ मुख्तसरन बयान, मुख्तसरन लिखिए, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को mirzagalib का तारीफ़ बयान करना है, तो चलिए इनका तारीफ़ देख लेते हैं। गालिब का असल नाम मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ां था, ठीक है, ये तो आप लोगों को मालूम है। गालिब बचपन से ही शेर लिखने लगे थे, इसलिए शायरी में पहले अस-, असद तखल्लुस रखा, फिर आगे चलकर गालिब तखल्लुस करने लगे। mirzagalib जो है वो पहले पहल शुरू में क्या तखल्लुस रखते थे, असद, फिर बाद में उनका तखल्लुस चेंज हो गया, वो गालिब लिखना स्टार्ट कर दिए अपने शेर व शायरी में, ठीक है। गालिब की पैदाइश सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में आगरा में हुई। वालिद का नाम मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग था और वालिदा का नाम इज़्ज़तुन्निसा बेगम था। गालिब अपने वालिद के साया से बचपन ही में महरूम हो गए, ठीक है। जो mirzagalib के वालिद यानी कि पिताजी थे वो बचपन में ही क्या हो गए, उनका इंतकाल हो गया, इस दुनिया से, इस दुनिया से रुखसत हो गए, ठीक है। चुनांचा चचा नसरुल्लाह बेग ने गालिब की परवरिश की, लेकिन कुछ सालों के बाद नसरुल्लाह बेग का भी इंतकाल हो गया और मौली, मौलवी मुअज़्ज़म के मकतब में गालिब ने इब्तदाई तालीम हासिल की और उसी ज़माना तालिब, तालिब, यहाँ पर उसी ज़माना तालिब इल्मी से गालिब ने शेर व शायरी भी शुरू कर दी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। mirzagalib के जो है ना वालिद इंतकाल कर गए, उसके बाद उनके चाचा क्या किए, परवरिश किए, जिनका नाम नसरुल्लाह बेग है, ठीक है, और वो भी कुछ दिनों के बाद इंतकाल कर गए। चलिए सवाल नंबर पाँच देखिए। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ये बार बार पूछा जाने वाला है। ये सवाल देखिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग माइंड में फिट कर लीजिएगा, ये बार बार पूछा गया है, वी वी आई है, क्या है, वी वी आई, यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक। चलिए गालिब के खतूत, एक मिनट, हाँ, तो गालिब के खतूत की ज़ुबान पर पाँच सतरें लिखिए, ठीक है। तो चलिए इसका जवाब देख लेते हैं। जवाब स्टार्ट है यहाँ से। मकतूबात गालिब की ज़ुबान नहायत सादा, साफ़, शफाफ और रवा है, ठीक है। यहाँ पर गालिब की खतूत का ज़ुबान बताना है कि वो गालिब जो है वो किस तरह से अपने ख़त में लफ्ज़ों का यूज़ करते हैं, किस तरह की भाषा का यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें आप लोगों को गालिब के ख़त के बारे में बताना है, ठीक है। गालिब जैसा शायर जिसने फ़ारसी में बेहतरीन शायरी की हो और अपने ज़माने की बेहतरीन और उम्दा मुहावरों का इस्तेमाल किया हो, जो मौजूदा ज़माने के तनाज़ुर में इसी तरह अहमियत के हामिल है। जैसे ही जैसे अपने ज़माने में थी तो भला, एक मिनट, जैसे अपने ज़माने में थी तो भला उसकी ज़ुबान में दिलकशी क्यों ना हो। गालिब की ज़ुबान ऐसी सलेस और रवा थी जो कारी के सामने अपनी बात रखता था, रखता है। जो मुखातिब तक पहुंचने की पहली शर्त यह है कि वह उस ज़ुबान, उसकी ज़ुबान समझ रहा है या नहीं। गालिब को ऐसी ज़ुबान दानी में कमाल हासिल है, ठीक है। जो है ना गालिब की एक अहम खूबी है कि वो इस तरह अपनी बातों को रखते थे कारी के सामने, यानी कि पढ़ने वाले के सामने, कि जो है ना ऐसा लगता था कि गालिब उसके सामने होकर वो सारी चीज़ें बात बोल रहे हैं। मतलब ऐसी बातों और ऐसी लफ्ज़ों का इस्तेमाल करते हैं वो अपने ख़त में कि जो उसका पढ़ने वाला है उसको हर एक एक चीज़ समझ में आ जाए।
गालिब की हर एक एक ज़ुबान, वो जो भी लिखे हैं, वो जो भी कहना चाहते हैं, वो सारी चीज़ पढ़ने वाले को समझ में आ जाता है। ऐसी लफ्ज़ों का इस्तेमाल करते हैं mirzagalib, ठीक है। चलिए सवाल नंबर छः है कि उर्दू में maktubnegari पर पाँच जुमले लिखिए, ठीक है। उर्दू में जो ए, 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 letterwriting है उस पर पाँच जुमले लिखना है, letterwriting के बारे में आप लोगों को बताना है, ठीक है। ख़त, KhatootNegari, उर्दू खतूत नवेसी को maktubnegari भी कहते हैं, यानी कि खतूत नवेसी बोलिए या फिर maktubnegari बोलिए, बात एक ही है, दोनों का मतलब होता है letterwriting यानी कि ख़त लिखना, ठीक है। दोनों लफ्ज़ों में खतूत लिखने के फ़न को maktubnegari कह सकते हैं। maktubnegari उर्दू अदब की नसरी सिन्फ़ है। उर्दू मकतूबात के सुरमाए पर नज़र डालने से यह भी पता चलता है, यह भी पता चलता है बाज़ खतूत ऐसे भी पाए गए हैं। उर्दू में maktubnegari की रिवायत बहुत पुरानी है। maktubnegari में एक दूसरे से तबादला ख़यालात के साथ दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों की खैरियत भी दरियाफ़्त की जाती है। देखिए दरियाफ़्त की जाती है। चलिए मैं आगे पढ़ देती हूँ। इसलिए maktubnegari को इजहार ख़यालात का एक मुफीद और रिवायती ज़रिया समझा जाता है। इसलिए इसलिए उर्दू मकतूबात को नस्फ़ मुलाकात भी कहते हैं, क्योंकि इसमें मकतूब निगार एक तरफ एक एक तरफ़ा तौर पर अपने ख़यालात का इजहार करता है। मुखातिब उसके सामने मौजूद नहीं रहता है, लेकिन मकतूब निगार अपनी बात मकतूब अलैह तक पहुँचाने में कामयाब हो जाता है, ठीक है। जो है ना letterwriting को यानी कि maktubnegari को नस्फ़ मुलाकात भी कहते हैं, क्योंकि इसमें जो ख़त लिखने वाला होता है वो अपनी बातें कह देता है और जिसके पास ये जाकर ख़त पहुँचती है वो सिर्फ उसकी जो लिखने वाला है उसके बारे में सब कुछ जानता है, लेकिन वो अपने अपने ख़यालात और अपनी खैरियत उस दूसरे इंसान तक नहीं पहुँचा पाता, ठीक है। तो इसलिए इसको आधी मुलाकात कहते हैं, ठीक है। ख़त जो है ना letterwriting को इसको आधी मुलाकात कहते हैं, क्योंकि लिखने वाला पढ़ने वाले के सामने नहीं होता और ना ही पढ़ने वाला लिखने वाले के सामने नहीं नहीं होता है, ठीक है। इस तरह वो अकेले अकेले रहते हैं। पढ़ने वाला जो है उसके पास ख़त आएगा तो वो सिर्फ अकेले पढ़ेगा, सिर्फ लिखने वाले की हालत के बारे में, उसकी खैरियत के बारे में जान पाएगा, अपनी खैरियत नहीं बताएगा, ठीक है। और जो लिखने वाला है वो सिर्फ अपनी खैरियत को लिखेगा, ठीक है। अब पढ़ने वाला जो उसका पढ़ने वाला है उसके बारे में नहीं जान पाएगा। तो इसीलिए letterwriting को जो है ना आधी मुलाकात भी कहते हैं। चलिए यहाँ से तवील सवालात स्टार्ट होता है, एक मिनट, ठीक है। तवील सवालात यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, लंबा चौड़ा आंसर। देखिए सबसे पहला सवाल है, गालिब के लिखे हुए खतूत किस नौईद के हैं, यानी कि गालिब mirzagalib जो ख़त लिखते हैं वो ख़त किस नेचर के होते हैं, किस प्रकृति के होते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को बताना है, लंबा चौड़ा कम से कम एक दो पेज का तो हो ही जाएगा। देखिए जब आप पढ़िए, गालिब गालिब के लिखे हुए खतूत यूँ तो अपने मौजू के लिहाज से बिल्कुल ज़ाती नौईद के हैं, क्योंकि गालिब ने अपने मकतूबात में अक्सर व बेशतर अपनी ज़ाती जज्बात की ही तर्जुमानी की है, ठीक है। जो गालिब का खतूत होता है वो लगभग ज़ाती ही होता है, यानी कि पर्सनल ही होता है। और आगे पढ़िए, अपने ज़ाती ख़यालात को अपने मकतूब अलैह तक पहुंचाने की कोशिश की है, लेकिन मकतूबात में अपनी ज़ाती ख़यालात व कवायफ़ के साथ ज़मुनी तौर पर उस अहद के सियासी हालात, तहज़ीब, रिवायत, समाजी हालात और असरी एहसासात भी आ गए हैं, ठीक है। यहाँ पर गालिब के खतूत के बारे में लगातार बातें होंगी, क्योंकि उनके खतूत के बारे में ही लिखना है कि वो किस टाइप का, किस नेचर का उनका खतूत होता है, तो लंबा चौड़ा उनका यही खतूत के बारे में लिखा होगा, ठीक है। उन्होंने तकरीबन नौ सौ खतूत लिखे, ये सारी चीज़ें। और उनके ख़ास खतूत के मजमूए यानी कि ख़त का किताब जो है वो औध हिंदी है, उर्दू मुअल्ला के उन्वान से गालिब की ज़िंदगी में शाये हो चुके हैं। ठीक है, गालिब का जो ख़त का किताब है और हिंदी उर्दू मुअल्ला, ये दोनों प्रकाशित हो चुका है। ठीक है, ये लंबा चौड़ा आप लोगों का गालिब की खतूत के नेचर के बारे में, प्रकृति के बारे में है। ठीक है, चलिए दूसरा सवाल पढ़िए, गालिब के अलावा किन कलमकारों के मकातिब किताबी शक्ल में शाये हुए हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि गालिब के अलावा और कौन है जिन्होंने ख़त, जिनका ख़त किताबी शक्ल में शाये हुआ है। ठीक है, गालिब के अलावा और कितने लोग हैं जिनका ख़त क्या हुआ है, किताबी शक्ल में प्रकाशित हुआ है। ठीक है, तो चलिए जवाब देखिए यहाँ से स्टार्ट है। मकतूबात गालिब में उनकी ज़ाती खतूत के तादाद कम व बेस नौ सौ तक पहुँची पहुँचती है, जो ख़ुद उनकी ज़िंदगी में ही अवध हिंदी और उर्दू मुअल्ला के उन्वान से ज़ेवर तबा से आरास्ता हो चुके हैं। ठीक है, आगे बढ़िए। गालिब के अलावा मुतअद्दिद अहल इल्म व अदबाए के खतूत भी किताबी शक्ल में ज़ेवर तबा से आरास्ता हो चुके थे। मिसाल के तौर पर सर सैयद अहमद खां के मकतूबात मकातिब सर सैयद के उन्वान से शाये हो चुके हैं। उर्दू नसर की इर्तिक़ाए तारीख़ में मकातिब सर सैयद मकातिब सर सैयद की अदबी अहमियत मुस्लिम है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को ये बताया जा रहा है कि mirzagalib के अलावा और भी ऐसे हैं, मतलब मुसन्निफ़ है, राइटर हैं जो कि ख़त लिखे हैं, जैसे कि सर सैयद अहमद खां हैं। ठीक है, वो मुकातिब, वो अपना ख़त लिखे जिसका नाम है मुकातिब सर सैयद। ठीक है, तो ये भी एक क्या है, इन्होंने भी एक ये ख़त लिखा है, letterwriting की है। ठीक है, इसके अलावा और भी बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने ख़त लिखा है। अहम मजमूआ मकातिब मौलाना आज़ाद का है। ठीक है, मौलाना आज़ाद ने भी ख़त लिखा है। और भी बहुत सारी चीज़ें जो गुबार खातिर है कि उन्वान से शाये हो चुका है, जो आप लोगों का मौलाना आज़ाद का आप लोगों का है ना, मौलाना आज़ाद का ख़त गुबार खातिर, गुबार खातिर के नाम से वो प्रकाशित हो चुका है। ठीक है, और भी बहुत सारे हैं। देखिए गुबार खातिर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के नसरी तर्ज की पहचान बन चुकी है। आज तकरीबन मुल्क में तमाम यूनिवर्सिटियों के शिबा उर्दू में गुबार खातिर निसाब में शामिल है। ठीक है, लगभग जो यूनिवर्सिटी है उसमें ये चैप्टर आप लोगों को पढ़ने के लिए मिलेगा, गुबार खातिर नाम का चैप्टर। ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। और सर सैयद अहमद खां और मौलाना आज़ाद के अलावा और भी बहुत सारे हैं, जैसे कि अब्दुल गफ़ूर शहबाज, इन्होंने भी क्या की है, letterwriting की है, खतूत लिखे हैं। ठीक है, जो कि बिहार से ताल्लुक़ रखते हैं। ठीक है, तो ये लंबा चौड़ा मतलब उनके यही बताना था ना आप लोगों को कि mirzagalib के अलावा और कौन-कौन लोग ये ख़त लिखा लिखे हैं और उनका ख़त का किताब शाये हो चुका है। तो यहाँ पर मौलाना आज़ाद के बारे में बात हो गई, ठीक है, सर सैयद अहमद खां के बारे में बात हो गई, अब्दुल गफ़ूर शहबाज के बारे में बात हो गई, ये सब जो है ना यहाँ पर मेहदी अफादी भी हैं जो कि खतूत लिखे हैं। ठीक है, तो ये लोग हैं जो कि mirzagalib के अलावा ये लोग भी ख़त लिखे हैं। ठीक है, चलिए तीसरा सवाल देखिए आगे। तीसरा सवाल है, गालिब के खतूत से उर्दू नसर को क्या फ़ायदा पहुंचा है। गालिब के ख़त से जो वो लेटर लिखते थे उसे उर्दू को नसर को क्या फ़ायदा पहुंचा है, यही बताना है आप लोगों को। देखिए जवाब यहाँ से स्टार्ट है कि मकातिब गालिब से उर्दू नसर को न सिर्फ यह कि कई अदबी फ़ायदे पहुँचे, बल्कि उर्दू नसर एक मुनफ़रिद तर्ज़ निगारिश से आशना हुई। गालिब ने अपने मुकातिब में आम फ़हम अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए सादा और रवा तर्ज को इख्तियार किया है। गालिब के अंदाज़ बयान में भी सादगी और रवानी की तर्ज को खसूसियत हासिल है। गालिब की अहद तक उर्दू में जो मुसज्जा और मुकफ़्फ़ा अल्फाज राइज थे और ख़त के शुरू में अलक़ाब व आदाब के जो कदीम तरीके चले आ रहे थे, ठीक है, ये जितनी भी आप लोगों को मैं यहाँ पर समझा दूँ, गालिब की जो मतलब शुरुआत करने का तरीका था और उनके मतलब ख़त में क्या था, एक तरह से सादगी थी और वो अपने लफ्ज़ों को एकदम बिल्कुल सादा और रवा अंदाज़ में क्या करते थे, पेश करते थे, जिससे लोगों को आसानी से समझ में आए और लोगों को एक तरह से खुशी महसूस हो, ठीक है। और वो अपने मतलब ख़त की शुरुआत जो है ना, वो मेरी जान, मेरे प्यारे जैसे इस तरह के कह कर लिख कर क्या करते थे, शुरुआत करते थे, जिससे पढ़ने वालों को भी खुशी होती थी, ठीक है। उनको खुशी फ़ील होती थी कि कितना अच्छा तरीके से ये ख़त को लिखा गया है, ठीक है। और उनके ख़त पढ़ने से ऐसा नहीं लगता था कि आप ख़त पढ़ पढ़ रहे हैं, मतलब वो ऐसे ख़त लिखा करते थे mirzagalib कि लगता था कि दो लोग बैठकर आपस में कन्वर्सेशन कर रहे हैं, आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं, ठीक है। वो ख़त को ख़त की तरह नहीं लिखा करते थे, ऐसे ऐसा लगता था कि वो दो लोग जो है आपस में बैठकर क्या कर रहे हैं, गुफ्तगू कर रहे हैं, बातचीत की तरह वो ख़त लिखा करते थे mirzagalib, ठीक है। और उनका एक दावा भी है कि मैंने क्या कर दिया, मुरासला को मुकालमा बना दिया, ठीक है। मतलब जो जिस तरह ख़त को ख़त लिखा जाता है, मैंने ख़त को ख़त की तरह नहीं, बिल्कुल बातचीत की तरह एकदम बिल्कुल सिंपल बना दिया ख़त लिखने के तरीके को, ठीक है। और एक तरह से ख़त लिखने का जो आसान मतलब mirzagalib से ही सबको ख़त ख़त लिखने का तरीका मालूम चला कि किस तरीके से ख़त लिखा जाता है। आसान तरीका जो है वो mirzagalib से सब किसी को मालूम चला, ठीक है। तो ये लंबा चौड़ा mirzagalib के बारे में लिखा गया है, आप लोग इसको काट छाट कर छोटा भी कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर चार नंबर सवाल देखिए, maktubnegari के क्या फ़ायदे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि जो letterwriting होता है, ख़त लिखना, ख़त लिखने के क्या फ़ायदे हैं। जवाब देखिए, maktubnegari दो शख्सों के दरमियान तरसीली व अबलाग का एक मौसर ज़रिया है, मौसर ज़रिया है, इसलिए मकतूब, एक मिनट, इसलिए maktubnegari के मुतअद्दिद फ़ायदे हैं, जिसमें पहला फ़ायदा यह है कि मकतूब निगार अपने मकतूबात के ज़रिए अपने उन दोस्त अहबाब और रिश्तेदार तक अपनी बात पहुंचा देता है जो उससे बहुत दूर निगाहों से भी दूर रहता है, जिससे आमने सामने की मुलाकात के हैं, ठीक है। मकतूब निगार को वक्त और पैसा दोनों खर्च करना पड़ता है, लेकिन उन मकतूबात के सहारे वो अपने अहबाब अहबाब से कम अज़ कम नस्फ़ मुलाकात तो कर ही लेता है, ठीक है। maktubnegari से दूसरा बड़ा फ़ायदा यह है कि उसके ज़रिए मकतूब निगार की दाखिली जज्बात और ज़ब्त तहरीर में आ जाते हैं, जो न सिर्फ यह कि मकतूब अलैह के लिए अदबी दिलचस्पी के बायस हो जाते हैं, बल्कि maktubnegari की बातें एक अदबी दस्तावेज़ की हैसियत इख्तियार कर लेती है। मकतूब लिखने वाले के बाद अगर मकतूब निगार इस दुनिया से रुखसत भी हो जाए तो उसकी तहरीर उसकी दाखिली जज्बात व कैफ़ियत की गवाही देते रहते हैं। यही वजह है कि khatootegalib को नस्फ़ मुलाकात से ताबीर किया गया है, ठीक है। तो यहीं पर यहाँ पर maktubnegari यानी कि letterwriting की फ़ायदे के बताया बारे में बताया गया है कि अगर कोई इंसान दूर भी है, कोई किसी इंसान से उसका दोस्त या फिर उसके रिश्तेदार कहीं दूर दूस, दूसरे मुल्क में भी है ना, तो वो ख़त के ज़रिए क्या कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, ठीक है, और अपना हाल चाल खैरियत पूछ सकते हैं, ठीक है। और ये ख़त एक ऐसा चीज़ होता है कि अगर ख़त लिखने वाला किसी अपने रिश्तेदार को ख़त लिख कर वो मर भी गया तो उसका जो ख़त है वो ज़िंदा रहता है, उसका राइटिंग, उसकी खैरियत, जो भी बातें बयान की रहती है अपने ख़त में, वो सारी चीज़ें वो ज़िंदा रहती है, भले उसकी मौत हो जाती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को इसमें बताया गया है, ठीक।
तो ये था आप लोगों का चैप्टर नंबर 13 का ऑल क्वेश्चन आंसर, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए और समझ भी गए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।